Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं और उस रिलेशनशिप में आप अपने पार्टनर से ये उम्मीद रख रहे हैं कि वो आपके लिए कुछ एक्शन लें, वो इस रिश्ते के लिए कोई स्टैंड लें, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है, Kya Aapke Partner Aapke Liye Stand Lenge? आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है। बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं या फिर किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। तो यहाँ पर जो कार्ड्स निकल कर आए हैं वो है फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। The next card over here is page of pentacles का कार्ड है, फोर ऑफ वैंड्स का कार्ड है, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक पर फोर ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। आइए अब हम इस डेक से देख लेते हैं। यहाँ पर कंप्लीशन का कार्ड है। The next card is expansion का कार्ड है। The next card is recovery का कार्ड है। The next card is gratitude का कार्ड है। द नेक्स्ट इज डिसअपॉइंटेंस का कार्ड है and bottom of the deck पर विजडम का कार्ड है। सो, आइए डिटेल में बात करते हैं, Kya Aapke Partner Aapke Liye इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेंगे? देखिए, यहाँ पर जो आपके पार्टनर की एनर्जीज मैं देख पा रही हूँ, उन एनर्जीज के अकॉर्डिंग तो आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ज्यादा डेस्परेट हैं। आपके पार्टनर आपके बिना बहुत ही ज्यादा पेन की एनर्जीज में हैं। उन्होंने जो कुछ किया उस चीज को लेकर बहुत ज्यादा शर्मिंदगी भी उन्हें है। आपके पार्टनर को ना अब इस चीज की रियलाइजेशन होती है कि जब आप उन्हें सब कुछ सच बताने की कोशिश कर रहे थे तो उनके आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी और आपके पार्टनर ने कुछ भी नहीं समझा। और आज आपके पार्टनर की सफरिंग स्टेट इसी वजह से है क्योंकि आपके पार्टनर अगर उस टाइम पर आपकी बात को सुन लेते ना तो उनकी लाइफ इतनी बुरी तरह नेगेटिव वे में ट्रांसफॉर्म ना होती। आपके पार्टनर गिल्ट की एनर्जीज में हैं, उन्हें इन चीजों को रिवर्स करना है। आपके पार्टनर ने इस रिलेशनशिप पर इस तरह से गिव अप नहीं किया कि चीजें रिवर्स नहीं हो सकती हैं, लेकिन आपके पार्टनर अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं बिखर भी रहे हैं। तो कभी-कभी ये वाइब्रेशन उनकी बहुत हाई हो जाती है कि शायद हर एक चीज अब फिनिश हो गई है, ठीक है। वो क्यों होती है? क्योंकि जब वो थक हार जाते हैं तब ये फीलिंग आती है। आपके जो पार्टनर है ना, वो अपने इमोशंस को आपके सामने तो व्यक्त करना ही चाहते हैं और साथ ही साथ आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट सबके सामने देना चाहते हैं, लेकिन आपके पार्टनर के जीवन में एक बहुत बड़ी चुनौती है। चुनौती ये है कि जो उनकी प्रेजेंट सिचुएशन है, चाहे वो कोई और पर्सन है या कोई सिचुएशन है, उसकी तरफ भी आपके पार्टनर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने आप जनरेट नहीं हुई है, आपके पार्टनर के एक्शंस की वजह से जनरेट हुई है, ठीक है। आपके पार्टनर एक फीलिंग ऑफ लॉस में है, उन्हें डर सता रहा है कि अगर यही हालात बने रहे तो वो आपको हमेशा के लिए खो देंगे और आपके पार्टनर आपको खोना नहीं चाहते हैं। अकेले में बैठकर अक्सर आपके पार्टनर सोचते हैं कि इस रिश्ते के बारे में उन्होंने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि ऐसी सिचुएशन भी कभी आ जाएगी जब आपके पार्टनर आपको सिर्फ देखने के लिए भी तरसेंगे, ठीक है। आपके जो पार्टनर हैं वो आपको किसी भी लेवल पर आपको या इस रिश्ते को गिव अप नहीं करना चाहते। आपके पार्टनर को वक्त के साथ बहुत सारी चीजों में समझ आ रही है, वो कहाँ गलत थे, उन्हें क्या करना चाहिए था, उन्होंने कहाँ पर गलत डिसीजन बनाया, ये सारी चीजें आपके पार्टनर को वक्त के साथ समझ आ रही है और आपके पार्टनर के अंदर ना एक मैच्योरिटी का लेवल डेवलप हो रहा है। अब हम बात किस चीज पर कर रहे हैं? हम बात इस बात पर कर रहे हैं कि क्या आपके पार्टनर इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेंगे? देखिए, आपके पार्टनर इस रिश्ते को कंप्लीटली टेंशन फ्री करना चाहते हैं, एक्सपैंड करना चाहते हैं और इस रिलेशनशिप को रिकवर करना चाहते हैं। आपके पार्टनर को पता है कि इस रिलेशनशिप में बहुत ही ज्यादा टफ सिचुएशन क्रिएट हो गई है। अगर कोई प्रॉब्लम नजर आ रही है तो उस प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन भी तो होगा। आपके पार्टनर ना उस सॉल्यूशन को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं अपने तरीके से। आपके पार्टनर को इस बात की बिल्कुल उम्मीद है, पॉजिटिव है वो इस चीज को लेकर कि वो कोई ना कोई सॉल्यूशन तो ढूंढ लेंगे। आपको लेकर वो बहुत ज्यादा ग्रेटफुल है कि आप जैसा व्यक्ति उनके लाइफ के अंदर आया, जिस पर्सन ने उन्हें ये एहसास दिलाया कि एक्चुअली प्यार क्या हो। आपके पार्टनर को ये चीज समझ आ रही है कि आपने ना अपने पार्टनर से बिना किसी लालच के प्यार किया, आपके पार्टनर के जीवन में जितने भी लोग हैं ना, वो आपके पार्टनर से कुछ ना कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन हो रही है कि आपने अपने पार्टनर से कभी भी इस तरह की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखी। आपने हमेशा अपने पार्टनर की खुशियों को प्रायोरिटी दी, ठीक है। आपके पार्टनर जो हैं वो आज के टाइम पर इमोशनली वीक तब होते हैं जब आपके पार्टनर एक्शन लेने की कोशिश करते हैं और उस एक्शन का रिजल्ट आपके पार्टनर को देखने के लिए नहीं मिलता है। आपके पार्टनर ये जो सॉल्यूशन है इसे बहुत बार अपने तरीके से खोज कर लेकर आए हैं। उन्हें समझ आ गया था कि ऐसे ऐसे करेंगे तो चीजें ठीक हो जाएंगी, लेकिन वो चीजें नहीं ठीक हुई, तब आपके पार्टनर डिमोरलाइज हो जाते हैं। कभी-कभी आपके पार्टनर को ऐसा लगता है जब इस तरह की लो एनर्जीज में होते हैं कि अब ना इस रिश्ते में सच में कुछ नहीं बचा है, आप शायद ईश्वर भी नहीं चाहते हैं कि आप दोनों का रीयूनियन हो, ठीक है। तो इस रिलेशनशिप को लेकर आपके पार्टनर के अंदर जितनी भी नकारात्मकता है वो इस वजह से डेवलप होती है क्योंकि उनके एफर्ट्स रिजल्ट नहीं दे रहे हैं। पहली चीज तो ये। दूसरी चीज ये है कि एक जो नेगेटिविटी है वो इस वजह से भी आती है क्योंकि आपके पार्टनर को ना कोई इस रिश्ते के रिगार्ड में, उनकी लाइफ के रिगार्ड में कोई मैनिपुलेट कर रहा है। तो आपके पार्टनर इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेने के लिए तैयार हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, सबके सामने कमिटमेंट देना चाहते हैं, वो आपसे शादी करना चाहते हैं। जो सपने आपके पार्टनर ने आपको दिखाए, आपसे मीठी मीठी बातें की, आपको ऐसा लग रहा है कि आपको वहीं पर तो आपके पार्टनर ने चीट किया, वो चीट नहीं किया। आपके पार्टनर उन सभी सपनों को साकार करना चाहते हैं। आपके पार्टनर की इंटेंशन आपको लेकर बिल्कुल भी खराब नहीं है। आपके पार्टनर ने जितनी भी चीजें आपसे कही वो सब सच्ची थी। हाँ, आपके पार्टनर ने एक पॉइंट पर डिसीजन गलत बनाया, जहां पर आपके पार्टनर ने अपनी विजडम पर इतना ज्यादा भरोसा किया कि उन्होंने अपने प्यार पर भरोसा नहीं किया, और उसके बाद से आपके पार्टनर की ट्रांसफॉर्मेशन होती चली आई है। आज के टाइम पर आपके पार्टनर आपको स्टॉक करते हैं, वो चाहे आपसे बातचीत नहीं करते हैं, लेकिन वो ये जानने की कोशिश करते हैं कि आपकी लाइफ में एग्जैक्टली चल क्या रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने अपनी लाइफ में किसी और को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी दे दी हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप अपनी लाइफ में किसी और के साथ बहुत ज्यादा खुश हो। और आपके पार्टनर जब आपको किसी और के साथ देखते हैं तो आपके पार्टनर को जेलसी भी होती है, चाहे वो कोई आपका नॉर्मल फ्रेंड ही क्यों ना हो। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को अपने हाथ से फिसलने नहीं देना चाहते हैं। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को संभालना चाहते हैं, वो इस फीलिंग ऑफ लॉस से बाहर निकलना चाहते हैं। तो डेफिनेटली ये चीज़ है कि आपके Partner Aapke Liye Stand तो लेना चाहते हैं, उनकी इंटेंशन ये नहीं है कि वो स्टैंड नहीं लेंगे। अब आपके Partner Aapke Liye Stand Lenge, ये बात तो समझ आ गई है, लेकिन क्या वो स्टैंड लेकर इस रिलेशनशिप को इसकी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचा पाएंगे, सवाल ये है।
देखिए, आपके पार्टनर को ऐसा फील होता है कि उनकी एनर्जीज आप तक नहीं पहुंचती हैं। अगर इसे और सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में बोलूं तो आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि जो उनके दुख हैं, जो उनकी तकलीफ है, वो आप नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि आपके पार्टनर ने ऐसा कुछ अच्छा आपके साथ नहीं किया है कि आपके पार्टनर पर आपको एकदम से भरोसा आ जाए। इस वजह से जो उनकी वाइब्रेशंस आप तक पहुंचती है ना, आप उसके ऊपर भी बहुत ज्यादा डाउट करते हैं। आपको इस बात पर यकीन नहीं है कि आपके पार्टनर सच में किसी मुसीबत में है। ठीक है, ये एक एनर्जी बैरियर है। जैसे पार्ट, आपके पार्टनर को ये लग रहा है ना कि आप उनकी मुसीबत को नहीं समझ पा रहे हैं, आप उनकी प्रॉब्लम को नहीं समझ पा रहे हैं, ये आप दोनों के बीच में एनर्जी गैप है, जो एनर्जी गैप अपने आप क्रिएट नहीं हुआ है। आपके पार्टनर इतना ज्यादा इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो सॉल्यूशन आपके पार्टनर को क्यों नहीं मिल पाता है? क्योंकि आपके पार्टनर जब भी सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश करते हैं तो वो ये बात किसी ना किसी से डिस्कस करते हैं और उस पर्सन से डिस्कस करते हैं जो आप दोनों के इस रिलेशनशिप को स्पॉइल करने की कोशिश कर रहा है, और किया भी है उस पर्सन ने, मतलब जो भी थर्ड पार्टी एनर्जी है उसके साथ आपके पार्टनर इस चीज को डिस्कस करते हैं। इसलिए जब आपके पार्टनर सॉल्यूशन के करीब होते हैं तब भी आपके पार्टनर के हाथ से वो सॉल्यूशन फिसल जाता है, आपके पार्टनर को वो सॉल्यूशन दिखाई नहीं देता, क्योंकि इस थर्ड पार्टी की पूरी कोशिश होती है कि आपके पार्टनर भ्रमित हो जाए। तो ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को निरंतर भ्रमित कर रही है। आपके पार्टनर सिर्फ इमोशनली अपनी लाइफ में सफर नहीं कर रहे हैं, वो फिजिकली मेंटली भी अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं, फाइनेंशियली भी बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं। आपके पार्टनर की हेल्थ बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बहुत ही ज्यादा आइसोलेटेड हो गए हैं, अपने आप में बहुत ज्यादा अकेलापन महसूस करते हैं। फुल मून नो मून की एनर्जी आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है। आपके पार्टनर के अंदर एक नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। आपके पार्टनर में जो बदलाव हो रहे हैं ना, वो उन्हें भी समझ नहीं आ रहा है। कभी-कभी आपके पार्टनर अपने हार्ट चक्रा की वाइब्रेशन को समझ ही नहीं पाते हैं। आपके जो पार्टनर हैं वो इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेना तो चाहते हैं, लेकिन परिस्थितियां उनके अनुकूल नहीं हैं। आपके पार्टनर क्यों स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं? क्योंकि ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को कमिटमेंट के लिए फोर्स कर रही है। आपके पार्टनर के सामने ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि ये जो रिलेशनशिप है आपका और आपके पार्टनर का, ये आपके पार्टनर के लिए एक श्राप है और आपके पार्टनर को इस रिलेशनशिप से अब आगे बढ़ जाना चाहिए। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर के ऊपर ना किसी तरीके का प्रेशर डेवलप करने की कोशिश करते हैं। जब प्रेशर से काम ना बने तो आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करने की कोशिश करती है। इसलिए इतना स्ट्रॉन्ग विजडम होने के बावजूद भी आपके पार्टनर इस रिश्ते के लिए आपके लिए कोई पर्टिकुलर स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं। आपके पार्टनर के सामने अपनी सिचुएशन क्लियरली निकल कर तो आती है, लेकिन इस थर्ड पार्टी की सच्चाई आपके पार्टनर के सामने निकल कर नहीं आ रही है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके पार्टनर आपके लिए स्टैंड लें, तो आपके इस रिश्ते में से थर्ड पार्टी एलिमिनेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि यही रूट कॉज है आपके पार्टनर के एक्शन का रिजल्ट ना आने का। आपके पार्टनर एक्शन अपने लेवल पर ले लेंगे जब ये थर्ड पार्टी एलिमिनेट होगी। आपके पार्टनर आपके प्यार के लिए बहुत ज्यादा ग्रेटफुल हैं। आपके पार्टनर और आप दोनों के बीच में ये जो एनर्जी गैप बढ़ता जा रहा है वो किस वजह से बढ़ रहा है? वो इस थर्ड पार्टी की वजह से बढ़ रहा है। आपके पार्टनर कब के आपके सामने अपने इमोशंस को एक्सप्रेस कर चुके होते हैं, लेकिन आपके पार्टनर कहीं ना कहीं पहले मैनिपुलेशन का शिकार हो जाते हैं, फिर इस थर्ड पार्टी के एक्शन का शिकार हो जाते हैं। आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर से अगर ये थर्ड पार्टी एलिमिनेट होती है तो क्या बेनिफिट्स होंगे? पहला बेनिफिट ये होगा कि आपके पार्टनर अपनी एनर्जीज में वापस आ जाएंगे। आपके पार्टनर की एनर्जीज बार बार डिस्टर्ब नहीं होंगी। दूसरा बेनिफिट क्या है, कोई पर्सन उन्हें मैनिपुलेट नहीं करेगा, तो जो भी उनके डिसीजंस होंगे वो इंडिपेंडेंट डिसीजंस होंगे। वो जब वो डिसीजंस बनाएंगे तो वो डिसीजन डेफिनेटली आपके फेवर में होंगे। उस टाइम पर आप अपने पार्टनर से उन सभी सवालों के जवाब मांग सकते हैं। जो भी सवाल आपके अंदर है आप उन सवालों के जवाब अपने पार्टनर से मांग सकते हैं और आपके पार्टनर आपको आपके सवालों के जवाब भी देंगे। अगर ये थर्ड पार्टी एलिमिनेशन नहीं होती है तो क्या हो? तो आपके पार्टनर और ज्यादा डाउन एनर्जीज में जाते जाएंगे। आपके पार्टनर की ये जो विल है ना कि इस रिश्ते के लिए स्टैंड लेना है, वो विल धीरे धीरे डिटेरियोरेट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, मतलब डिप आ जाएगा उस एनर्जी में, ठीक है। और आपका जो ये रिलेशनशिप है वो वीक हो जाएगा। इसमें फिर थर्ड पार्टी एलिमिनेशन नहीं होगी, फिर आपकी एलिमिनेशन हो जाएगी इस रिश्ते में से, ठीक है। और ये एलिमिनेशन आपके पार्टनर नहीं करेंगे, जिम्मेवार वही आपकी नजरों में होंगे, लेकिन वो एलिमिनेशन इस थर्ड पार्टी के थ्रू होगी, ठीक है। सो, यहाँ पर आपको अपने रिलेशनशिप को बचाना है या नहीं बचाना है, आपको ये रिश्ता चाहिए या नहीं चाहिए, ये डिसीजन इंडिपेंडेंटली आपका है, क्योंकि रिश्ता आपका है। आप अपने पार्टनर की पुरानी बातों से इतने ज्यादा परेशान हैं कि आप अपने पार्टनर को हमेशा के लिए खोना चाहते हैं, तो वो चॉइस आपकी है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे इस रिश्ते को बचाना है, तो पहले अपने पार्टनर को अपनी एनर्जीज में वापस लेकर आना होगा। Third party elimination go through करनी होगी। आपके पार्टनर इस रिश्ते के लिए डेफिनेटली स्टैंड लेंगे। उसमें क्या कर सकते हैं आप, आप अपने पार्टनर के लिए एक रीडिंग बुक कीजिए। रीडिंग में अपने रिश्ते की ब्लॉकेजेस जानिए। आपको क्या लगता है कि सभी रिलेशनशिप में हीलिंग पॉसिबल है? ऐसा नहीं होता है। जितने मेरे पास केसेस आते हैं उनमें से जो हीलिंग है सिर्फ थर्टी टू फोर्टी परसेंट केसेस में होती है, बाकी में आप इतने ज्यादा डिले कर चुके हैं कि हीलिंग पॉसिबल ही नहीं हो पाती है, ठीक है।
तो वहां पर डायरेक्टली मैं मना कर देती हूँ। इसीलिए कहती हूँ कि personal reading के अंदर आप ब्लॉकेजेस को जानिए, ब्लॉकेजेस को ओवरकम किया जा सकता है कि नहीं, कि एनर्जीज इरिवर्सिबल हो गई हैं, ठीक है, वो जानिए। अकॉर्डिंगली आप कोई हीलिंग का प्रोसेस या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। आप मुझे डायरेक्ट कॉल नहीं करेंगे, आप मुझे मैसेज या मेल ही करेंगे, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। डायरेक्ट कॉल पिक कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हीलिंग रिजल्ट किस तरह से देती है तो आप मेरी कम्युनिटी टैब पर जाकर देख सकते हैं। ओके, सो आइए अब हम जानते हैं आपके पार्टनर की तरफ से कुछ हैंड रिटन मैसेजेस आपके लिए। आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, आपके पार्टनर की तरफ से कुछ हैंड रिटन मैसेजेस आपके लिए। मैं गुनहगार हूं तुम्हारे एक एक आंसू का, मुझे माफ कर दो। आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन है कि आपके पार्टनर की वजह से आपकी आंखों में आंसू आए हैं और वो अपने आप को इस चीज के लिए गुनहगार मानते हैं और वो आपसे माफी मांग रहे हैं। The next message is, गलती मुझसे ही हुई है, प्लीज मुझे माफ कर दो। वो आपको किसी भी चीज के लिए ब्लेम नहीं कर रहा है। आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन है कि गलती उनसे ही हुई है, आप प्लीज उन्हें माफ कर दीजिए, ये वो आपसे कहना चाहते हैं। The next is, मेरे दिल की गहराइयों में सिर्फ तुम हो। अगर आपको ये कोई गलतफहमी है कि आपके पार्टनर किसी और से प्यार करते हैं तो इस गलतफहमी को अपने दिल से निकाल दीजिए, क्योंकि उनके दिल में सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। The next message is, मेरे दिल में बहुत सारी बातें हैं जो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें बताना चाहता हूँ। आपके पार्टनर ना आपके साथ बहुत सारी बातें शेयर करना चाहते हैं, उन्होंने बहुत सारी चीजें अपने दिल में दबा कर रखी हुई हैं, वो वो बातें सिर्फ आपके साथ ही करेंगे, ठीक है। The next message is, मेरे एक्शन से अपने रिश्ते का फैसला मत करो, मैं बुरी तरह से फंसा हुआ हूँ। आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो वो प्रेजेंटली एक्शंस ले रहे हैं उससे आप अपने इस रिश्ते का फैसला मत कीजिए। आपके पार्टनर बहुत बुरी तरह से फंसे हुए हैं। मैं अपनी नजरों में गिर चुका हूं, I am guilty. आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि वो अपनी ही नजरों में बहुत बुरी तरह से गिर चुके हैं, उन्हें बहुत ज्यादा शर्मिंदगी है। I am not ready for the commitment right now, things don't favour me. आपके पार्टनर कमिटमेंट के लिए बिल्कुल भी तैयार तैयार नहीं है, चीजें उन्हें फेवर नहीं कर रही हैं, ठीक है। The next message is, मैं कभी अपने इमोशंस को एक्सप्रेस ही नहीं कर पाया और आज एक्सप्रेस करने का फायदा नहीं है, तुम नहीं समझोगी।
आपके पार्टनर आपसे ये कहना चाहते हैं कि वो अपने इमोशंस को आपके सामने कभी एक्सप्रेस ही नहीं कर पाए और आज एक्सप्रेस करने का कोई फायदा नहीं है, आप नहीं समझेंगे। सो, आज की रीडिंग से ये चीज़ तो बहुत क्लियरली नज़र आ रही है कि आपके जो पार्टनर हैं वो इस रिलेशनशिप को लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है और वो इस रिलेशनशिप के लिए स्टैंड लेना चाहते हैं, बट यहाँ पर ऐसा नज़र नहीं आ रहा है कि वो इमीडिएटली स्टैंड ले पाएंगे। तो अपने पार्टनर की एनर्जीज पर थोड़ा सा फोकस कीजिए, आपको मौका मिलेगा जहां पर आप अपने सवालों के जवाब अपने पार्टनर से ले पाएंगे और आपके पार्टनर भी आपके सवालों के जवाब आपको दे पाएंगे। सो आइए जान लेते हैं ये एनर्जी साइकिल किस तरह का है। इस चीज पर भी क्लैरिटी होनी बहुत जरूरी है कि ये एनर्जी साइकिल किस तरह का है। आइए जान लेते हैं ये एनर्जी साइकिल किस तरह का है। तो यहाँ पर लॉस का कार्ड है, ऑप्टिमिज्म का कार्ड है, the next card is teacher का कार्ड है, the next card over here is friends and colleagues का कार्ड है and bottom of the deck पर डिक्रीज का कार्ड है। देखिए ये जो आप दोनों के रिश्ते का एनर्जी साइकिल है उसमें इस रिलेशनशिप की फर्टिलिटी जो है वो डिक्रीज हो रही है, मतलब ये रिलेशनशिप बेजान होता चला जा रहा है। इस रिलेशनशिप को प्यार से सींचने की जरूरत है और उसमें किसी एक इंसान के एफर्ट ज्यादा लगेंगे, ठीक है। तो वहां पर आपके एफर्ट ज्यादा लगने चाहिए, तभी ये रिलेशनशिप दोबारा से प्रॉस्पेरिटी की एनर्जीज की ओर बढ़ पाएगा। द नेक्स्ट इज यहाँ पर लॉस का कार्ड है। ये रिलेशनशिप जो है ये आपके हाथों से छूटता चला जा रहा है। आप एक साइड पर खड़े होकर देख रहे हैं, आप भी और आपके पार्टनर भी। यहाँ पर आप ही को क्यों ब्लेम किया जाए, आपके पार्टनर भी खड़े होकर देख रहे हैं और इस रिश्ते की जो डायरेक्शन है उसे चेंज करने के लिए कोई और पर्सन रिस्पॉन्सिबल है। आपको भी लग रहा है कि वक्त सही हो जाएगा, आपको ये नहीं पता लग रहा है कि इस रिश्ते की जो नाव है वो आपके हाथ से छूट चुकी है और इस नाव को अपनी तरफ को खींचने के लिए उस समुद्र में आपको उतरना पड़ेगा। और आपके पार्टनर के लिए भी यही चीज है, ये आपके थ्री डी में हो रहा है, ये रिश्ता एक लॉस की तरफ को बढ़ रहा है। ऐसा नहीं है कि इस रिलेशनशिप में पॉजिटिविटी नहीं आ सकती है। कॉन्शियसली खुद को पॉजिटिव बनाइए। इस रिलेशनशिप में डेफिनेटली चीजें बहुत अच्छी हो सकती हैं। अपना नजरिया अपने पार्टनर के लिए, इस रिलेशनशिप के लिए आपको चेंज करना चाहिए। आपके पार्टनर में भी वो बदलाव तभी आएंगे अगर आप खुद सरेंडरिंग एनर्जीज की तरफ बढ़ जाएंगे, तो आपके पार्टनर भी उन सरेंडरिंग एनर्जीज को ही अपनी एनर्जीज मान बैठेंगे। तो इस एनर्जी से आपको बचने की जरूरत है कि आप अपने इस रिश्ते को सरेंडर ना करें और पॉजिटिवली इस रिश्ते के बारे में सोचें। इस रिश्ते में आपको किसी की गाइडेंस लेने की जरूरत है। आपके पार्टनर के पास कोई भी अच्छा गाइड नहीं है जो इस रिश्ते के लिए उन्हें गाइडेंस दे पाए।
स्टैंड लेने की विल होना अलग बात है, लेकिन उसे एक्शन में वो एग्जीक्यूट तो कर नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पर आपको किसी से पर्टिकुलर गाइडेंस लेनी चाहिए कि इस रिश्ते को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, क्योंकि आपके पार्टनर के अराउंड कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके पार्टनर को ब्रेन ड्रेन कर रहे हैं, जो उन्हें डिस्टॉर्टेड एनर्जीज की ओर लेकर जा रहे हैं। तो ये रिश्ता आपका है, एनर्जी साइकिल किस तरह का है वो मैंने आपको बता दिया। अब इस रिश्ते को लेकर किस तरह के फैसले आप बनाएंगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीजों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.